हेलो एवरीवन, मैं हूँ रागिनी पांडे और आप सबका स्वागत करती हूँ मैं अपने किचन में। गाइस, आज की जो वीडियो है ये एक चटनी की रेसिपी है, पर बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस रेसिपी है। आप इस रेसिपी को अपने घर पे ट्राई करेंगे तो बार बार बना के खाएंगे। इस चटनी को आप इडली, dosa, अप्पम, उत्तप्पा जिस चीज़ के साथ चाहे बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। एक बार बना के खाने के बाद आप बार बार बनाकर खाएंगे। तो इस रेसिपी को पूरा ज़रूर देखें, अपने घर पे ट्राई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिए और चैनल पर नए आए हैं या पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस करिए ताकि आपको मेरी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन मिल सके, आप मेरी वीडियो को आसानी से देख सकें। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे कढ़ाई गरम करने रखी है और कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ एक चम्मच नॉर्मल कुकिंग ऑयल, साथ में हाफ टेबल स्पून जीरा, हाफ टेबल स्पून राई के दाने ऐड करेंगे। तेल गर्म हो जाने के बाद और दोनों को अच्छे से पकने देंगे, क्रैकल होने देंगे। और जब ये दोनों चीज़ें पक जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे दो दालें, जिसमें मैं इसमें एक बड़ी चम्मच या दो छोटी चम्मच उड़द की दाल ऐड कर रही हूँ। चम्मच मेरा छोटा है तो मैं फ़िलहाल दो दो चम्मच ऐड कर रही हूँ। और चने की दाल, ये उड़द और चने की दाल दोनों कच्ची है, इसे भिगाया नहीं है मैंने। कच्ची दाल ऐड करने के बाद एक से डेढ़ मिनट तक तेल में पका लेंगे। फिर पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्च को हमने इसमें ऐड कर दिया है, मिक्स कर लेंगे। साथ में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक प्याज, थोड़ा बड़े ही टुकड़ों में कट किया हुआ, मतलब रफली चॉप कर लिया है मैंने। इसे ना बहुत ज़्यादा बड़ा रखना है ना बहुत ज़्यादा छोटा करना है, क्योंकि हमें ये सारी चीज़ को ग्राइंड करना है तो हम कैसा भी ऐड कर सकते हैं। प्याज को मैंने यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर दिया। कुछ करी पत्ते ऐड किए मैंने। करी पत्ते का चटनी में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है क्योंकि ये साउथ इंडियन चटनी है। तो यहाँ पे करी पत्ते ऐड कर लिए मैंने और थोड़े से मैंने तड़के के लिए बचा के रखे हैं। गैस कढ़ाई को ढक के दो मिनट के लिए पकने दिया ताकि प्याज सॉफ्ट हो जाए अच्छी तरह से। और फिर मैंने इसे सब चीज़ों को मिक्स कर लिया। दो टमाटर लिए हैं मैंने यहाँ पे। टमाटर थोड़े से मैंने हरे वाले लिए हैं ताकि इसमें जो थोड़ा सा खट्टा फ्लेवर आए और हमारी चटनी और ज़्यादा स्वादिष्ट लगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा कच्चा वाला टमाटर लीजिए अगर आपके पास हो तो, नहीं तो आप नॉर्मल कोई भी टमाटर ले सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। नमक थोड़ा सा ज़्यादा ऐड किया है मैंने क्योंकि हम इसमें बाद में पीसते टाइम पानी ऐड करेंगे तो उस हिसाब से नमक मैंने बराबर एडजस्ट करके पहले ही ऐड कर लिया है। और यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर देंगे, ढक करके टमाटर को थोड़ा सॉफ्ट होने तक पकने देंगे लगभग दो मिनट के लिए। दो मिनट बाद ओपन करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ ड्राई कोकोनट, जो सूखा नारियल आता है उसके टुकड़े करके मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आप फ्रेश कोकोनट भी यूज़ कर सकते हैं, बट यहाँ पे ड्राई कोकोनट अगर आप यूज़ करेंगे तो इस चटनी का फ्लेवर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और बहुत ही टेस्टी लगती है। इसके साथ में जो फ्रेश कोकोनट है उसका भी आपका मतलब वो भी आपको लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप जो ड्राई कोकोनट है इसे घर पे स्टोर करके रखिए, जब भी आपको ये चटनी खाने का मन करे आप इसे क्विकली बना के खा सकते हैं। तो यहाँ पे सारे जो चीज़ें थी इसको मैंने पका लिया है। कोकोनट ऐड करने के बाद दो मिनट मैंने पकाया था, उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर दिया। इसे मिक्सर के जार में डाल देंगे और थोड़ा ठंडा हो जाने देंगे। अगर गरम गरम पीसेंगे तो ये जो मिक्सर का जार का ढक्कन है फट सकता है। थोड़ा सा ठंडा हो जाने पे मैंने हाफ कप पानी ऐड किया और अच्छे से इसे मैंने पीस लिया एकदम महीन। इसके साथ मैंने एक तड़का तैयार किया जिसमें मैंने तेल डाला, उसमें राई के दाने डाले, करी पत्ते और लाल मिर्च का पाउडर डाल के इसे तड़का इसके ऊपर ऐड कर दिया। चटनी बन के रेडी है। आप अपने घर पे इसे ट्राई करें और कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। चलिए।